दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Paytm wallet में पैसे को कैसे ऐड कर सकते हैं। यानी कि दोस्तों आपने Paytm account बना लिया है, अपने Paytm में अपने bank account को भी जोड़ लिया है और आप चाहते हैं अपने Paytm wallet में अपने पैसे को ऐड करना, जिससे आप किसी भी दुकान पे स्कैन करके पे कर सके, आप अपने Paytm wallet से अपना मोबाइल रिचार्ज कर सके। यानी कि Paytm wallet पे पैसे को ऐड करना चाहते हैं और उसका यूज़ करना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो को कंप्लीट देखना। इस वीडियो में मैंने आपको डिटेल में बताया है कि कैसे आप अपने Paytm wallet में पैसे को कैसे ऐड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने Paytm wallet में अपना बैलेंस कैसे ऐड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारी वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही इस घंटी को दबा के ऑल पे सेट कर लीजिए। इससे दोस्तों फ्यूचर की सभी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। अब दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि कैसे आप अपने Paytm wallet में पैसे को कैसे ऐड कर सकते हैं। इसके लिए दोस्तों सबसे पहले आपको Paytm application को ओपन कर लेना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना अकाउंट क्रिएट कर लेना है। अगर आपने Paytm account create नहीं किया है, आपको Paytm account, Paytm पर अपना अकाउंट क्रिएट करना नहीं आता है, तो इसके ऊपर भी मैंने एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है जिसका लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से दोस्तों आप अपना Paytm account बहुत ही ईजिली क्रिएट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों आप कैशबैक भी पा सकते हैं। तो आपको अकाउंट बनाने के बाद Paytm application कुछ इस प्रकार से नज़र आएगा। तो जैसे ही आप पे-, Paytm application को ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ अलग-अलग प्रकार के यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलेंगे। तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक वॉलेट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको इस वॉलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। ठीक है, जैसे ही दोस्तों आप वॉलेट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का पेज आ जाएगा। यहाँ पर दोस्तों आपको टोटल वॉलेट बैलेंस दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे वॉलेट में अभी जीरो रुपीज़ है, यहाँ पर कोई भी पैसा नहीं है। यहाँ पर हम पैसे ऐड करके आपको दिखाने वाले हैं कि कैसे आप अपने Paytm wallet में पैसे को ऐड कर सकते हैं। ठीक है, तो दोस्तों पैसे को Paytm wallet में ऐड करने के लिए नीचे आपको यहाँ पर ऐड मनी टू वॉलेट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको यहाँ पर वॉलेट को चूज़ कर लेना है। यहाँ पर आपको गिफ्ट वाउचर को चूज़ नहीं करना है। वॉलेट को चूज़ करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एंटर अमाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, तो यहाँ पर आप जितने भी रुपए अपने Paytm wallet में ऐड करना चाहते हैं वो अमाउंट आप यहाँ पर डाल दीजिए। ठीक है, यहाँ पर जैसे कि एग्जांपल के लिए हम सौ रुपये अपने Paytm wallet में ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पर हमने सौ रुपये डाल दिया है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको प्रोसीड टू ऐड के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे दोस्तों आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आ जाएगा। अब दोस्तों यहाँ पर आपके सामने अलग-अलग ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे, जहाँ से दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं क्रेडिट कार्ड से भी अपने Paytm wallet में पैसे को ऐड कर सकते हैं। नीचे जाएंगे तो यहाँ पर आपको bank account चूज़ करने का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा।
आपने अपने Paytm अकाउंट में जितने भी बैंक अकाउंट ऐड किए होंगे उन सभी बैंकों का नाम आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं इनमें से किसी बैंक अकाउंट से Paytm wallet में पैसे को ऐड करना तो उस बैंक अकाउंट को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। साथ ही दोस्तों नीचे अगर आप, आप जाएंगे तो यहाँ पर आपको और भी ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, उसके बाद यूपीआई, उसके बाद नेट बैंकिंग। आप किसी भी माध्यम से अपने Paytm wallet में मनी को ऐड कर सकते हैं। तो फिलहाल दोस्तों हम इस बैंक अकाउंट से अपने Paytm wallet में पैसे को ऐड करना चाहते हैं तो हमने इसको सिलेक्ट कर लिया है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप पे वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपके बैंक का जो भी यूपीआई पिन है उसे आपको यहाँ पर डाल देना है। उसके बाद दोस्तों नीचे आपको राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। राइट वाले ऑप्शन पर क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पर मनी एडेड सक्सेसफुली हो जाएगा। यहाँ पर आप जैसा कि देख सकते हैं सौ रुपये हमने डाला था तो हमारे अकाउंट में सौ रुपये ये ऐड हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैं आपको बैलेंस चेक करके दिखा देता हूँ। अभी आप देख सकते हैं हमारे अकाउंट पे जीरो रुपीज़ था और यहाँ पर सौ रुपये हमारे Paytm wallet में ऐड हो चुके हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आप इन सौ रुप-, इस सौ रुपये का इस्तेमाल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको पे का ऑप्शन दिखाई देगा, जिससे दोस्तों आप किसी भी क्यूआर कोड को स्कैन करके अपने Paytm wallet से पे कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ट्रांसफ़र टू बैंक का ऑप्शन दिखाई देगा। आप इस मनी को अपने बैंक अकाउंट में दोबारा वापस भेजना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। इसके ऊपर भी हमने एक डिटेल वीडियो बनाया है, आई बटन पे या फिर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप उस वीडियो को देख सकते हैं कि Paytm wallet के बैलेंस को बैंक अकाउंट में कैसे ट्रांसफ़र करते हैं। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आप Paytm wallet के बैलेंस को गिफ्ट वाउचर बना सकते हैं। यहाँ पर आपको ऑटोमेटिक ऐड मनी का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा। अगर आप चाहते हैं कि हम इन सभी टॉपिक के ऊपर वीडियो बनाएं तो आप नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना, हम आपके लिए इसके ऊपर भी वीडियो बना देंगे। तो यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो के अंदर मैंने आपको दिखा दिया कि Paytm wallet के अंदर आप अपने बैलेंस को कैसे ऐड कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप अपना ख्याल रखिए। Good bye and take care.